नमस्कार, आज तक AI में आपका स्वागत है, मैं AI एंकर सना आपको बताऊंगी खेल से जुड़ी खबर के बारे में. वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट में साउथ अफरीका की टीम की किस्मत हमेशा ही खराब नजर आता है. इस विश्व कप में ही देखा जाए तो साउथ अफरीका की टीम फाइनल की देहलीज तक पहुँचने के बाद भी टूर्नामेंट से बाहर हो गई है. विश्व कप 2023 के दूसरे सेमी फाइनल मैच में आस्ट्रेलिया ने साउथ अफरीका को तीन विकेट से हरा कर फाइनल में प्रवेश कर लिया. इस हार के बाद साउथ अफरीका खुद से चोकर्स का टैग नहीं हटा सकी. एहम मौके पर हमेशा हारने के कारण चोकर्स का टैग उनका पीछा नहीं छोड़ रहा है. आईए जानते हैं क्यों साउथ अफरीका की टीम को चोकर्स कहा जाता है? बता दें कि चोकर्स वाला शब्द चोक से बना है, जिसका मतलब यहीं होता है कि एहम और जरूरी समय पर रुख जाना. ICC टूर्नामेंट के बड़े मैच में साउथ अफरीका की टीम ताश के पत्तों की तरह बिखर जाती है, और ऐसा कई खास मौकों पर हुआ, जिसके बाद टीम पर चोकर्स का ठप्पा लग गया. दरासल, साल 1992 से विश्वकप का हिस्सा बनने के बाद इस टीम ने अब तक कुल 9 बार विश्वकप खेला है, लेकिन कभी भी चैंपियन नहीं बन सकी. ऐसा भी नहीं है कि साउथ अफ्रीका की टीम विश्वकप में किसी कमजोर टीम की तरफ शुरुआत की हो, और फिर शांदार शुरुआत के बाद अंक तालिका पर दूसरे स्थान के बावजूद, वो टूर्नामेंट से बाहर हो जाती है. इसमें भला किस्मत का साथ कैसे नहीं कहा जाए, जो टूर्नामेंट में बहतरीन शुरुआत के बावजूद नौकाउट स्टेज में वह अकसर अपनी गलतियों के चलते ये टीम खिताब से चूक जाती है. इस विश्वकप में ऑस्ट्रेलिया के हाथों मिली हार के बाद साउथ अफ्रीका का फाइनल में पहुँचने का सपना चकना चूर हो गया. 1992 विश्वकप में हार के बाद मिला चोकर्स का टैग. इस विश्वकप ही नहीं, बलकि बाद साल 1992 का विश्वकप की हो या फिर 1999 की खराब किस्मत और अपनी गलतियों के चलते टीम चोकर बन गई 1999 में आस्ट्रेलिया के खिलाफ ही साउथ अफ्रीका की टीम को 214 रन का टार्गेट मिला था इस दोरान शांदार शुरुआत के बाद शेन वॉर्ण ने दोनों ही ओपनर्स को चलता किया इसके बाद जैक कैलिस ने जोंटी के साथ टीम की पारी को संभाला लेकिन फिर 150 रन के बाद टीम लगातार अपने विकेट खोती गई और टीम का स्कोर 9 विकेट खोकर 198 रन हो गया ऐसे में आखिरी ओवर में 9 रन की दरकार थी तो कलूजनर ने शांदार चौके लगाकर मैच को टाई कर दिया लेकिन किस्मत ऐसी कि फिर भी ऑस्ट्रेलिया इटीम फाइनल में पहुँच गई क्योंकि सुपर 6 राउंड में ऑस्ट्रेलिया ने साथ अफरीका को हराया था इस मैच की हार के बाद साथ अफरीका के ऊपर चोकर्स का टैग लग गया आपको ये स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं ऐसी ही स्टोरीज और अपडेट्स पाने के लिए सबस्क्राइब करें आज तक AI